यहाँ हम किम को देखते हैं जो किसी को बचा रहा होता है। बिल्डिंग में आग लगी होती है। किम बिल्डिंग से जंप लगाता है और एक रस्सी से लटक जाता है। उसके हाथ में एक बच्ची भी होती है। उसके साथ ही उसे बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन रस्सी में आग लगने से टूट जाती है और किम नीचे गिर जाता है। वो बच्ची को बचा लेता है। अब किम बच्ची से उसका हाल चाल पूछने जाता है, लेकिन उस पर कोई ध्यान नहीं देता। तभी पीछे से किम को बुलाने की आवाज़ आती है। वो पीछे देखता है। यहाँ दो लोग होते हैं जो किम को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तभी किम दूसरी ओर देखता है जहाँ बहुत भीड़ थी और वहाँ किसी को बचाने की कोशिश चल रही थी। जब वो वहाँ अपने आप को देखता है तो वो शॉक हो जाता है। वो मर चुका होता है और उसे ले जाने दो एंजल आए होते हैं जिनके नाम हिवन माक और मिस चून होता है, जो किम हमें दिख रहा होता है। दरअसल में वो एक आत्मा होती है। मिस चून एक कार्ड को देखकर उसे बताती है कि वो एक महान आत्मा है जो सौ सालों में एक बार नजर आती है। तुम्हें फिर से इस धरती पर जन्म लेने के लिए सात पड़ाव से गुजरना होगा, जिसके लिए उसके पास उनचास दिन है। किम उन दोनों से कहता है उसे अपनी माँ से मिलना है, लेकिन हिवान माक उसे मना कर देता है और कहता है तुम अब इस दुनिया में नहीं रह सकते। तभी पीछे से एक पोर्टल खुल जाता है जो किम को अपने अंदर समा लेता है। दरअसल ये पोर्टल दूसरी दुनिया का होता है जहाँ आत्माएं रहती हैं। यहाँ हम बहुत सारी आत्माओं को देखते हैं। यहाँ हिवन माक किम को बताता है कि ये हमारे बॉस हैं जिनका नाम गैंगलिम है। इन्होंने अभी तक सैंतालीस आत्माओं का पुनर्जन्म करवाया है और तुम अड़तालीसवें हो। यहाँ किम को बहुत अच्छे से वेलकम किया जाता है। अब मिस चून उस कार्ड को एक मशीन में डालते हैं जिससे ये प्रूफ हो जाता है को वो एक भली आत्मा है और हीवन मैक, मिस चून, गैंगलिम ये तीनों उसकी मदद करते हैं। अब किम को सबसे पहले हेल ऑफ मर्डर में पेश किया जाता है। यहाँ उन लोगों को लाया जाता है जिन्होंने किसी को मारा हो या उसकी वजह से कोई मरा हो। यहाँ पर गैंगलिम किम को बताता है ये सफ़र छोटे पाप से स्टार्ट होगा और बड़े पाप तक जाएगा। अब किम जहाँ खड़ा होता है वो चारों ओर लावा देखता है जिसमें बहुत सी आत्माएं बाहर आने को कह रही हैं। यहाँ हम गॉड ऑफ मर्डर को देखते हैं जो इसका फैसला सुनाएगा। यहाँ हम एक वकील को देखते हैं जो बताता है कि किम ने अपने साथी को नहीं बचाया, वो चाहता तो उसे बचा सकता था, जिसके लिए किम को पाँच साल की सज़ा दी जाए। वहीं दूसरा वकील भी कहता है इसे लावा में फेंक दिया जाए। गैंगलिम किम को डिफेंड करता है और कहता है किम अपने साथी को बचाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो पत्थर के नीचे इतना दबा होता है कि वो उसे निकाल नहीं पा रहा होता है। तभी पीछे से किसी इंसान की आवाज़ आती है। तभी किम का साथी कहता है तुम्हें उसे पहले बचाना चाहिए। उसके साथी को पता था कि ये बिल्डिंग कभी भी गिर सकती है, उसके पास इतना टाइम भी नहीं है, तो वो किम को पहले उस इंसान को निकालने के लिए कहता है। किम उसे वापस आने का कहकर उस फंसे हुए इंसान को बचाकर बाहर ले जाता है और वो अपने साथी को बचाने के लिए जा ही रहा होता है। इतने में बिल्डिंग गिर जाती है। यहाँ गैंगलिम कहता है अगर उसने किसी की जान ली है तो उसने वहाँ आठ लोगों को बचाया भी है। हाँ, वो अपने साथी को नहीं बचा पाया, लेकिन उसके साथी ने ही पहले उस फंसे हुए इंसान को बचाने के लिए कहा था और कहता है हम एक के मरने को उन आठ की जिंदगी जिनको इसने बचाया उसे कैसे तोल सकते हैं। अब गॉड ऑफ मर्डर कुछ सोचने के बाद अपना फैसला सुनाते हैं। ये फैसला किम के हित में जाता है और पहला पड़ाव पर कर लेता है।
अब चारों अगले पड़ाव के लिए निकल जाते हैं। किम का अगला पड़ाव गॉड ऑफ इंडोलेंस था, जहां उन लोगों की परीक्षा होती है जो बहुत ही आलसी होते हैं, जो अपना काम ठीक तरह से नहीं कर पाते। अब किम यहाँ उन तीनों एंजल से पूछता है कि तुम मेरी मदद क्यों कर रहे हो, तुम मुझे क्यों बचाना चाहते हो, मैं दोबारा जन्म नहीं लेना चाहता। मिस चून कहती है, महाराज योमरा ने एक वादा किया है कि हम एक सदी के अंदर अगर उनचास आत्माओं का पुनर्जन्म करवा देते हैं तो हमें भी पुनर्जन्म मिल जाएगा। अब चारों गॉड ऑफ इंडोलेंस पहुंच जाते हैं। अब मिस चून किम की जिंदगी के बारे में बता रही होती है। गॉड ऑफ इंडोलेंस ये देख बहुत खुश हो जाती है और किम का एक बहुत बड़ा स्टेचू बनाने की कह देती है। फिर किम से पूछती है कि तुम क्यों अपनी जान को खतरे में डालकर लोगों की मदद करते हो। किम कहता है, पैसों के लिए। ये सुन गॉड ऑफ इंडोलेंस नाराज़ हो जाती है और किम को सज़ा दे देती है। लेकिन हीवन मार्क और गैंग लिम किम को रोक लेते हैं और किम के बारे में बताते हैं कि ये सब पैसों के लिए उसने क्यों किया। कहते हैं दिन भर ड्यूटी करने के बाद रात में रेस्टोरेंट में काम करता था, अपने खाली समय में फर्श सफाई का काम करता था, सब काम खत्म होने के बाद फिर टैक्सी चलाता था। उसकी माँ घर में बीमार थी और भाई की पढ़ाई के लिए उसे पैसा कमाना पड़ता था। अब गॉड ऑफ इंडोलेंस पूछती है कि ये आराम कब करता था, तो गैंगलिम बताता है इसने मरने के बाद ही आराम किया है। ये सुन गॉड ऑफ इंडोलेंस का फैसला भी किम के हित में जाता है। अब किम दो पड़ाव पार कर लेता है। अब वो चारों अगले पड़ाव के लिए निकल जाते हैं। किम का अगला पड़ाव था, यहाँ उन लोगों को सज़ा मिलती है जिन्होंने बहुत झूठ बोले हैं और लोगों को धोखा दिए हैं। चारों के कुछ दूर चलने के बाद कुछ बुरे लोग उन पर अटैक कर देते हैं। ये देखकर तीनों एंजल बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। वो कहते हैं ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। अब गैंग लिम किम से कहता है कि तुम्हारे परिवार में से किसी का मर्डर हो गया है जिसकी सोल बदला लेना चाहती है, इसी वजह से हमारे ऊपर ये अटैक हुआ है। और अपने साथियों से कहता है अगर हमें किम को लास्ट पड़ाव तक पहुंचाना है तो मुझे अर्थ पर जाना होगा। अब गैंग लिम अर्थ पे आकर पता करता है कि कौन का मर्डर हुआ है। यहाँ गैंग लिम को वो सोल मिल जाती है। अब उस सोल को पकड़ने की बहुत कोशिश करता है लेकिन वो उसे पकड़ नहीं पाता। दोनों एंजल किम को लेकर अगले पड़ाव पर आ जाते हैं और यहाँ पर किम पर यह इल्जाम लगाया जाता है जिस बिल्डिंग में उसने अपने साथी को नहीं बचा पाया था उसकी बेटी को उसका फादर बनकर खत लिखता था। लेकिन जब उसकी बेटी को यह सच्चाई पता चली कि उसके फादर की डेथ हो गई है, ये सुनकर उसको बहुत ज्यादा बुरा लगा। साथ ही किम ने पंद्रह साल पहले अपना घर छोड़ दिया था और वो पंद्रह साल में अपने घर कभी भी नहीं गया। यहाँ पर किम से दोनों झूठ की वजह पूछी जाती है लेकिन किम जवाब नहीं देता, जिससे वहाँ कुछ बेलें आकर उसे पकड़ लेती हैं उसकी जुबान काटने के लिए। इसी बीच दोनों एंजेल को समझ नहीं आता वो किम को कैसे बचाए, तो वो गैंग लिम से मदद मांगते हैं जो कि अर्थ पर होता है। गैंग लिम मिस चून के द्वारा किम को डिफेंड करता है और कहता है हम ये मानते हैं कि किम एक झूठा है, ये वो लेटर है जिसको उसने उस बच्ची को लिखे हैं, लेकिन इसमें वो लेटर्स भी हैं जो उसने अपनी माँ को भी लिखे हैं। किम ने उस बच्ची को लेटर इसलिए लिखे थे क्योंकि जब उसके पिता की मृत्यु हुई तब उसकी बच्ची बहुत छोटी थी, वो अपनी स्टडी भी कर रही थी, वो अपना पूरा ध्यान अपनी स्टडी पर लगा सके। उन लेटर्स से उसके जीवन में बहुत सी खुशियां आई और उसने अपनी पढ़ाई भी कंप्लीट की। अब किम पर जितने भी इल्जाम लगे थे वो सब खारिज कर दिए जाते हैं। अब वो तीनों अगले पड़ाव के लिए निकल जाते हैं। यहाँ गैंग लिम हीवनमक और मिस चून को बताता है कि किम का भाई मर चुका है और वो एक बुरी आत्मा बन चुका है। तुम उसके भाई के बारे में किम को नहीं बताना, नहीं तो उसे अगले पड़ाव पार करने में दिक्कत होगी। मैं यहाँ उसके भाई की बॉडी को ढूंढ कर जला दूंगा, जिससे उसके भाई की आत्मा को मुक्ति मिल सके। गैंग लिम उसके भाई का पता करता है। वो देखता है उसके भाई के दोस्त से गलती से गोली चल जाती है। अब किम के भाई का दोस्त जब तक अपने सीनियर को बुलाकर लाता है तब तक किम के भाई की मृत्यु हो जाती है। अब उसका सीनियर सोचता है अगर इस बात का किसी को पता चला कि उसके ग्रुप से किसी की मृत्यु हुई है तो उसका प्रमोशन रुक जाएगा। अब सीनियर किम के भाई के दोस्त को मनाकर किम के भाई को जंगल में ले जाकर दफना देते हैं और इस बारे में किसी को भी पता नहीं चल पाता कि किम का भाई कहाँ है। यहाँ हिवोनमा किम से कहता है, ये पड़ाव अन्याय के नर्क का है। यहाँ उन लोगों को सजा मिलती है जिन्होंने अन्याय किया होता है। मिस चोन कहती है, तुमने तो ऐसा नहीं किया और अगला पड़ाव विश्वासघात नर्क का है, लेकिन तुम एक महान आत्मा हो तो तुम्हें ये दोनों पड़ाव से गुजरने की जरूरत नहीं। यहाँ गैंगलिम को देखते हैं जो किम के भाई के दोस्त का पीछा कर रहा होता है क्योंकि उसे बहुत बुरा लग रहा होता है। तभी उसे किम के भाई की सोल दिख जाती है। अब गैंगलिम सोल को पकड़ लेता है और कहता है, तुम्हें मेरे साथ दूसरी दुनिया में चलना होगा, अगर तुम नहीं गए तो तुम्हारे भाई को माफी नहीं मिलेगी, वो वहीं फंसा रहेगा। तभी किम का भाई कहता है, कौन सा भाई? वो भाई जो मुझे और मेरी माँ को पंद्रह साल पहले छोड़ गया था। मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा, जिन्होंने मुझे मारा है मैं उनसे बदला लूंगा, क्योंकि जब मुझे वो दफना रहे थे तब मैं जिंदा था। ये सुन गैंगलिम को अपना अतीत याद आने लगता है, जिसका फायदा किम का भाई उठाकर वहां से भाग जाता है। यहाँ किम के भाई का दोस्त उनकी माँ के पास आता है और एक पैकेट फेंक कर वहाँ से भाग जाता है। अब किम की माँ उस पैकेट को देखती है जिसमें एक नक्शा होता है, जिसमें एक मार्क होता है, लेकिन उसकी माँ ये समझ नहीं पाती। अब किम के भाई का दोस्त इतना ज्यादा दुखी था कि वो अपने आप को फांसी लगा लेता है, लेकिन वहाँ गैंगलिम और किम का भाई भी होता है। अब उसे फांसी लगा दे कहता है, उसे बचा लो, मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। अब गैंगलिम उसे बचा लेता है। यहाँ किम का अगला पड़ाव हेल ऑफ वायलेंस होता है। मिस चून कहती है, यहाँ उन लोगों को लाया जाता है जिन्होंने कोई अपराध किया हो, लेकिन तुम एक महान आत्मा हो और हमें नहीं लगता तुमने ऐसा कोई काम किया है। तुम इस पड़ाव को भी आसानी से पार कर लोगे। यहाँ किम पर आरोप लगता है कि किम ने एक बार अपने भाई को मारा था और अपनी माँ को जान से मारने की कोशिश की थी जब वो छोटा था। ये सुन दोनों एंजेल भी सोच में पड़ जाते हैं। ऊपर से किम भी कोई जवाब नहीं दे रहा था। अब मिस चून कहती है, न्यायाधीश, हम आपके सामने किम का पक्ष रखना चाहते हैं, लेकिन न्यायाधीश उसकी बात न सुन किम को सजा सुना ही थी कि मिस चून गैंगलिम को सारी बात बता देती है। अब गैंगलिम कहता है कि कंबाइंड ट्रायल की मांग करो। इसका मतलब ये होता है कि किम को सीधा लास्ट पड़ाव देना होगा। अगर किम ये पड़ाव पार नहीं कर पाता तो किम को दोगुनी सजा मिलेगी और उसके साथ साथ ही वन मैक मिस चून और गैंगलिम को भी सजा मिलेगी। उनसे उनकी पदवी छीन ली जाएगी और उनका पुनर्जन्म भी नहीं हो पाएगा। न्यायाधीश कंबाइंड ट्रायल को एक्सेप्ट कर ले। अब किम का आखिरी पड़ाव हेल ऑफ फिचल इम्पाइटी होता है। इस परीक्षा में माँ और बेटे के रिश्ते पर सवाल उठते हैं। कभी उसने अपनी माँ को दुख तो नहीं पहुंचाया। अब मिस चून किम से पूछती है, क्या तुमने अपनी माँ को मारने की कोशिश की थी? तब किम बताता है, हाँ मैंने कोशिश की थी, पर उस वक्त मेरी माँ बहुत बीमार थी, उसे लाइलाज बीमारी थी और मेरा भाई भी कुपोषण का शिकार था, तो मैंने अपनी माँ को मारने की कोशिश की, लेकिन मेरे भाई ने ये देख लिया और मुझे उन्हें मारने से रोका, जिस पर मैं बहुत गुस्सा हुआ और मैंने अपने भाई को बहुत मारा। और कहता है, मैं अपनी माँ को नहीं मारना चाहता था, दरअसल मैं हम तीनों को मारना चाहता था। मैंने सोचा था पहले अपनी माँ को मारूंगा, फिर मैं और मेरा भाई नींद की गोली खाकर साथ में मर जाएंगे। लेकिन उसके बाद मुझे बहुत दुख भी हुआ और मैंने अपना घर छोड़ दिया। जब मैं पंद्रह साल का था, मैंने फैसला किया कि मैं अपनी माँ और अपने भाई के लिए आखिरी सांस तक जीऊंगा और जब भी मुझे उनकी याद आती तो मैं उनके लिए खत लिखता था। यहाँ हम किम की माँ को देखते हैं जो कि बेस की ओर आ रही होती है अपने बेटे को ढूंढने के लिए, लेकिन उसे कोई अंदर जाने नहीं देता। फिर भी वो ज़बरदस्ती अंदर घुस जाती है। यहाँ गैंगलिम और किम का भाई भी होता है जो उसे अंदर आते देख लेता है। अब सीनियर उसकी माँ के पास आकर उन्हें भगाने की कोशिश करता है, उनके साथ बदसलूकी करता है, जिससे उनके बेटे को बहुत गुस्सा आता है और वो सीनियर को मारने के लिए बुरी आत्मा में कन्वर्ट हो जाता है और वहाँ तूफान ला देता है, जिसकी वजह से दूसरी ओर उसका भाई किम पर असर पड़ता है, वो रेत में धंसता चला जाता है। अब किम का भाई सीनियर को मारने ही वाला होता है कि उसे पोर्टल से मिस चून की आवाज़ आ जाती है जो किम को रेत में धंसने से रोक रही होती है। अब किम का भाई ये देख रुक जाता है, फिर से इनोसेंट सोल बन जाता है, जिससे किम बच जाता है और साथ ही किम का आखिरी पड़ाव भी स्टार्ट हो जाता है। अगर किम ये पड़ाव पूरा कर लेता है तो उसे धरती पर पुनर्जन्म मिल जाएगा। यहाँ हम महाराज यमरा को देखते हैं जो आखिरी फैसला सुनाएंगे। अब यहाँ पर किम के गुनाहों को गिनवाया जाता है और बताते हैं, जब किम ने अपनी माँ को मारने की कोशिश की थी तब उसकी माँ जाग रही थी। वो भी यही चाहती थी कि वो मर जाए, जिससे उसके बेटों को अपनी माँ का बोझ न उठाना पड़े। अब किम को ये बात पता चलती है तो वो बहुत दुखी होता है और महाराज यमरा से उसे सजा देने का बोल रहा होता है। अब किम को सजा मिलने ही वाली होती है कि वहाँ एक भूकंप सा आता है और किम का भाई अपनी माँ के सपने में पहुंच जाता है, जिससे महाराज योमरा थोड़ा रुक जाते हैं और उनसे कहता है कि वो अब उनसे मिलने नहीं आ पाएगा, उसे स्वर्ग में एक बहुत बड़ा जज बनाया गया है बुरे लोगों को सजा देने के लिए, और आप अब से मुझे खोजते हुए बेस पर मत आना। और उस रात जब किम ने उन्हें मारने की कोशिश की थी उस बारे में बात करता है और उनसे माफ़ी मांगता है। अब किम की माँ कहती है, मैं तुमसे कभी भी नाराज़ नहीं थी, मैंने तुम दोनों को कब का माफ़ कर दिया है। महाराज योमरा कहता है, अगर किसी को इंसानी दुनिया में माफ़ी मिल जाए तो इस दुनिया में उसे सज़ा नहीं मिल सकती, तुम फिर से धरती पर पुनर्जन्म ले सकते हो। अब किम का आखिरी पड़ाव भी पार हो जाता है। अब किम मिस चून से शुक्रिया कहकर एक तेज लाइट के साथ वहां से गायब हो जाता है। यहाँ हम हीवन मैक को देखते हैं जो गैंगलिम से कहता है, अब हमें यहाँ से जाना होगा। तभी गैंगलिम हीवन मैक को एक कार्ड दिखाकर कहता है, हमें इसका भी पुनर्जन्म करवाना होगा, ये एक महान सोल है, अब ये हमारी उनचासवीं सोल है, इसके बाद हमें भी पुनर्जन्म मिल जाएगा। और यहाँ पर ये मूवी एंड हो जाती है। अगर ये मूवी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें।